ऑलराइट गाइस, तो अभी तक हम लोग ने काफ़ी चीज़ें अपनी spring MVC tutorials में कवर कर ली हैं और ये जो होने वाला है वो हमारे spring MVC का नेक्स्ट वीडियो होने वाला है और काफ़ी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है। अभी मैं बताता हूँ कि इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, मतलब काफ़ी बढ़िया चीज़ करने वाले हैं। अभी तक सीरीज़ ने एक्सेस की तो एक बार मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से एक्सेस कर सकते हैं। कोड मैं spring MVC का आज अपडेट करने वाला हूं, सो लिंक मिल जाएगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं डेली रेगुलर बेसिस पे कोड नहीं अपलोड कर पाता हूं, बट हाँ दो तीन चार दिन बाद अपलोड कर देता हूं जब कई सारी वीडियोज़ हो जाती हैं। सो आज आपको कोड मिलने वाला है spring MVC का। सो I think आप अभी तक चीज़ें समझ में आई होंगी। हम लोगों ने एक वीडियो, मैंने यहाँ थर्टीन नंबर की वीडियो अगर आप देखो तो मैंने यहाँ पे ModelAtrribute बताया था और मैंने बताया था कैसे आप ऑटोमेटिक फॉर्म फील्ड्स को बाइंड कर सकते हो अपने यूज़र या अपने टाइप से, मतलब अपने क्लास के वेरिएबल से। ये वाला वीडियो जरूर देखिएगा क्योंकि आज यही वाली ऐसी ही वीडियो कुछ बढ़िया होने वाली है। तो हमारे कई सारे सब्सक्राइबर और व्यूअर्स के पास एक क्वेश्चन था, एक प्रॉब्लम था और उन्होंने पूछा था कि सर कॉम्प्लेक्स फॉर्म कैसे हैंडल करेंगे। अब कॉम्प्लेक्स फॉर्म का क्या मतलब है, तो मेरे पास एक फॉर्म यहाँ पे बना के भेजा है, एक मतलब एक यूज़र ने, एक सब्सक्राइबर ने यहाँ पे फॉर्म बना के भेजा है कि सर अगर ऐसे फॉर्म हो तो उसको कैसे हैंडल कर सकते हैं हम लोग अपने spring MVC से। जैसे यहाँ पे एक नेम है, तो अब ये नेम मैंने एग्जांपल सिर्फ लिया है सिंपल फील्ड के लिए। अब नेम इसको अगर आप हैंडल करना सीख जाओगे नेम वाली फील्ड को, तो आप नेम से रिलेटेड आप नेम से रिलेटेड स्ट्रिंग की सारी फील्ड को हैंडल करना सीख जाओगे। तो इसलिए मैंने यहाँ पे नेम एग्जांपल ले लिया। हालांकि फॉर्म और बड़ा था, बट फर्जी के ईमेल उमेल लेने की जरूरत नहीं है। आप बस चीज़ें सीखिए कैसे आप स्ट्रिंग फील्ड को क्या कर सकते हो, आप हैंडल कर सकते हो। ठीक है, तो ये तो सिंपल फील्ड थी, इसको हम लोग हैंडल कर, करेंगे अभी। उसके बाद हम लोग के पास एक फील्ड है यहाँ पे आईडी। तो यहाँ पे बेसिकली लॉन्ग टाइप की मैं आईडी पास करूंगा, तो मैं आपको बताऊंगा लॉन्ग टाइप को कैसे ऑटो बाइंड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पे date of birth, that means date type को कैसे यूज करोगे, ऑटो बाइंड करोगे। सो मैं बेसिकली यहाँ पे डेट देने वाला हूँ इनपुट में। जैसे मैं अपना डेट ऑफ बर्थ पास करूंगा तो मैं कुछ ऐसे पास करूंगा, ध्यान से देखिए, यहाँ पे पास करूंगा एक ऐसे करके एक एक नाइनटीन या एक एक सेवन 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 ऐसे करके मैं डेट ऑफ बर्थ पास करूंगा। तो बेसिकली हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग हैंडल करेंगे इसको भी। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक मल्टी सेलेक्ट बॉक्स है जिसमें हम लोग कई सारे वैल्यूज़ को सेलेक्ट कर सकते हैं, तो इसको भी हम लोग हैंडल करना सीखेंगे। और जेंडर फिर एंड फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे टाई सेलेक्ट बॉक्स, तो यहाँ पे बेसिकली सेलेक्ट बॉक्स हम लोग हैंडल करना सीखेंगे। तो बेसिकली हम लोग इस कॉम्प्लेक्स फॉर्म को इस वीडियो में हैंडल करना सीखेंगे। तो ये बहुत सारी ये बहुत सारे यूजर्स की, बहुत सारे सब्सक्राइबर की यहाँ पे क्वेरी थी, बहुत सारे लोगों ने हमें इंस्टाग्राम पे पूछा था, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था। तो बेसिकली मैं यहाँ पे ये वीडियो लाया हूँ और सच मानिए ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, बेस्ट क्वेश्चन था और ऐसे ही फॉर्म आपको ज़रूरत पड़ते हैं जब आप प्रोजेक्ट्स बनाते हो। ठीक है, वो नेम और ईमेल और पासवर्ड सिर्फ तीन ही फील्ड हमेशा ज़रूरत नहीं पड़ती, आपको ऐसे ऐसे फील्ड्स की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो चलते हैं इस फॉर्म को हम लोग क्या करते हैं, spring MVC सी हैंडल करते हैं।
और हम लोग अपने इसमें चलते हैं भैया, किसमें, अपने इक्लिप्स में चलते हैं। तो मेरा इक्लिप्स यहाँ पे ओपन है और हम लोग बेसिकली अब सबसे पहले इस फॉर्म को रेंडर करते हैं। तो ये दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है कि हमारा एक HTML form है, HTML form है और ये रखा हुआ है कहाँ पे, हमारे डेस्कटॉप पे। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है। देखो इस फॉर्म को दिखाने के लिए एक व्यू बना लीजिए। तो हमारे पास दो प्रोजेक्ट है spring MVC का, एक spring MVC जिस पे हम लोग पहले काम कर रहे थे, स्प्रिंग सर्च है, तो हम लोग स्प्रिंग सर्च पे काम कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने कल सर्च का एक कंट्रोल बनाया था, आज हम लोग एक नया कंट्रोल बना लेंगे और हम लोग सिंपली अपने वेब में सारी कॉन्फ़िगरेशन इसमें डन है। अगर आपको कॉन्फ़िगरेशन देखना है तो मैं यहाँ पे आपको वीडियो बना दे, बता देता हूँ, आप यहाँ पे सिंपली देख सकते हो और इसमें कंप्लीट वर्किंग ऑफ ये, ठीक है, डाउनलोड एंड कॉन्फ़िगर, ये सब चीज़ें, ठीक है। ये दोनों वीडियो आप जरूर देखिएगा, चौथी और पांचवी वीडियो, तो आपको कॉन्फ़िगरेशन पता चल जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली मैं क्या करने वाला हूँ, मेरे पास व्यूज़ है और इसमें हमारे पास एक होम डॉट जे एस पी है जिसमें एक सिंपल सा सर्च बॉक्स बना है, तो हमें इससे कोई मतलब नहीं, इसको मैं बंद कर दूंगा और सिंपली हम अपना फॉर्म का जो भी कंटेंट है वो उठा के यहाँ पे लाऊंगा। तो सबसे पहले इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं, राइट क्लिक करते हैं और ओपन विद सबलाइम मेरे पास है, तो मैं यहाँ पे एक कोई भी टेक्स्ट एडिटर से आप ओपन कर लीजिए इसका कंटेंट को कॉपी करने के लिए। सो परफेक्टली आप आंख बंद करिए और यहाँ पे क्या करिए, सिंपली आप कंट्रोल ए कर लीजिए, कंट्रोल सी कर लीजिए और इसको बंद कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे आ जाइए, इतना सिंपल है। और अपने व्यू में राइट क्लिक करके और एक सिंपल JSP file बना लीजिए, क्योंकि हमें JSP, JSP चाहिए, ठीक है। सो हम सिंपली राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद न्यू पे चलेंगे, न्यू पे यहाँ पे सिंपल JSP file पे क्लिक करेंगे। नाम आप कुछ भी दे सकते हो, मैं यहाँ पे दे सकता हूँ complex, complex underscore form dot J S P, dot, dot J S P, ठीक है। और सिंपल आप फिनिश कर दीजिए, तो आप देखोगे यहाँ complex form dot J S P file बन जाएगी। इसको सेलेक्ट कर दीजिएगा ऑल, डिलीट मार दीजिए और कंट्रोल we करके वो फॉर्म जो आपको वहां पे दिख रहा था वो पेस्ट कर दीजिए। वो सिंपल बूटस्ट्रैप का फॉर्म है, मैं अभी, अभी आपको समझा दूंगा, ठीक है, कैसे करना है। सो देखते हैं, ठीक है। थोड़ा सा फॉन्ट छोटा कर लेते हैं और इसको थोड़ा सा फॉर्मेटिंग मार लेते हैं, ठीक है, इसको फॉर्मेटिंग मार लेते हैं और फिर मैं आपको समझाता हूँ इस फॉर्म में बेसिकली क्या बनाया गया, कैसे बनाया गया, सब चीज़ समझाता हूँ, ठीक है। तो आप देखोगे सिंपल यहाँ पे बूटस्ट्रैप, थोड़ा सा मैं फॉन्ट बड़ा करता हूँ जिससे देखेंगे तो फॉर्म को पहले समझ लेते हैं फिर व्यू करते हैं, ठीक है। तो सिंपल मैंने क्या किया हुआ, देखो मैंने क्या किया, मतलब जो भी जिसने भी भेजा है इस फॉर्म को, ठीक है, आप भी ऐसे बना सकते हो। सिंपली आपको यहाँ पे लिंक लगाना है बूटस्ट्रैप की, ठीक है। उसके बाद सिंपली देखो बॉडी का बैकग्राउंड इन्होंने चेंज किया जिससे कि आपका फॉर्म कुछ ऐसा दिखे, आपकी बॉडी कुछ ऐसे दिखे परफेक्टली। नीचे देखो एक कंटेनर लगा के रखा है, कंटेनर इसलिए रखा लगा के रखा है कि इधर से और इधर से हल्की सी जगह आ जाए, ठीक है, पैडिंग आ जाए। उसके बाद ध्यान से देखो यहाँ पे इन्होंने एक रो बना के रखा और कॉलम बना के रखा है। अब आपको बूटस्ट्रैप पता है तो इन्होंने क्या किया, सिक्स ग्रिड, सिक्स कॉलम को बनाने के लिए सिक्स ग्रिड यूज किया है और मीडियम एंड अप के ऊपर ये सिक्स ग्रिड यूज करेगा और थ्री ग्रिड शिफ्ट कर दिया है लेफ्ट से, ठीक है। तो परफेक्टली उसके बाद कार्ड बना दिया, कार्ड ये आपका कार्ड है व्हाइट कलर का जो दिख रहा है। उसके बाद कार्ड की बॉडी है, बॉडी इसलिए लिए जिसके हल्का, हल्का सा पैडिंग आ जाए, ठीक है। उसके बाद देखो मेन चीज़ है ये फॉर्म, ठीक है। मेन चीज़ ये फॉर्म है और फॉर्म के अंदर देखो सबसे पहली फील्ड बनाई इन्होंने नेम के लिए, ये वाली फील्ड है नेम के लिए। नेम के लिए देखिए लेबल यूज़ किया है, फिर इनपुट यूज़ किया है, ये आपका इनपुट है, और फिर यहाँ पे स्मॉल यूज़ किया है, ठीक है। ये आपका इनपुट है जिसका नेम नेम रखा है, ठीक है। उसके बाद इसी तरह दूसरी वाली फील्ड है, तो हल्का सा मैं सेपरेट करता जाता हूँ जिससे आपको समझ में आती जाए, ठीक है। ये आपका नेम, नेम आईडी है, that means इसमें हमको यूज़र की आईडी पास करनी है, लॉन्ग वाली फील्ड है, ये वाली फील्ड है। उसके नीचे अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो ये बेसिकली आपको मिल जाएगी यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ वाली फील्ड, ठीक है। तो डेट ऑफ बर्थ वाली फील्ड है परफेक्टली, ठीक है। उसके बाद देखिए इन्होंने टेक्स्ट यूज़ किया है, टेक्स्ट यूज़ करो ज़्यादा बेटर है, बाद में मैं बताऊंगा कि आप कैसे डेट यूज़ कर सकते हो। अगर डेट यूज़ करोगे तो थोड़ा सा फॉर्मेटिंग गड़बड़ होगी, क्या गड़बड़ होगी, फॉर्मेटिंग गड़बड़ होगी, तो आप ध्यान दीजिएगा इस चीज़ का, ठीक है। अगर टेक्स्ट यूज़ करोगे तो बहुत आसानी से इसको हैंडल कर पाओगे। सो आप यहाँ पे क्या यूज़ करो, टेक्स्ट ले लो और यहाँ प्लेस होल्डर में ऐसा लिख दो, place holder, place holder, holder में आप लगा दो कि भैया मुझे जो फॉर्मेट चाहिए वो डी डी चाहिए, फिर एम एम चाहिए और फिर वाई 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 चाहिए, ठीक है। ये बेसिकली हमें प्लेस होल्डर चाहिए, तो अभी हम लोग इसको कर लेंगे, ठीक है। और इसका जो नेम है वो डेट है, ठीक है, परफेक्टली डेट है, या डी ओ बी कर दो, D O B date of birth. उसके बाद देखो फॉर्म में इन्होंने बनाया है, अब सेलेक्ट बॉक्स बनाया है कोर्सेज के लिए, तो एग्जाम्पल कोर्सेस या सेलेक्ट कोर्सेस यहाँ लिख देते हैं, सेलेक्ट, सेलेक्ट कोर्सेस, ठीक है, सेलेक्ट कोर्सेस मतलब एक से ज़्यादा कोर्सेस आप सेलेक्ट कर सकते हो परफेक्टली। और इसका नाम इन्होंने सब्जेक्ट्स रखा है, मैं इसको कोर्सेस कर देता हूँ, ठीक है, कोर्सेस कर देता हूँ। और जावा है, पाइथन है, सब कुछ है परफेक्टली। उसके बाद इन्होंने जेंडर रखा है, जेंडर में मेल और फीमेल लिया है, तो ये बेसिकली मेल वाली फील्ड है और ये फीमेल वाली फील्ड है। नेक्स्ट फिर उन्होंने यूज़ किया है सेलेक्ट टाइप, और टाइप यूज़र का type, old student, normal student, perfectly. इसका नाम क्या इन्होंने यूज़ किया भाई, टाइप है, ठीक है। एंड लास्ट में सबमिट बटन है, तो ये फॉर्म है, इसको हम लोग रेंडर करते हैं, ठीक है। लास्ट में सबमिट बटन है, सबसे पहले इसको रेंडर करते हैं, फिर हम देखेंगे कैसे इसको हम लोग अपने spring MVC पे निकालेंगे। दोनों तरीका मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या करना है आपको, देखो सबसे पहले आपको एक कंट्रोलर बनाना है, तो मैं नया कंट्रोलर बना लेता हूँ, आपकी मर्जी, आप हैंडलर बना लीजिए, पहले से कोई कंट्रोलर है तो मैं सिंपली न्यू पे जाता हूँ और एक जावा की क्लास बना लेता हूँ, और फॉर्म क्लास का नाम दे देता हूँ form controller, form, form controller. और सिंपल आप फिनिश कर दीजिए, ठीक है, सिंपल आप फिनिश कर दीजिए तो आप देखोगे एक क्लास बन जाएगी फॉर्म कंट्रोलर नाम से। बहुत ईजी है। इसके ऊपर सबसे पहली चीज़ आप फॉर्म कंट्रोल लगाना मत बोलिए, जिससे कि ये कंट्रोलर का काम करेगा। कंट्रोलर, कंट्रोलर की फंक्शनैलिटी इसके पास आ जाएगी अगर आप कंट्रोलर एनोटेशन लगा दोगे तो। यहाँ पे हम लोगों ने कंट्रोलर एनोटेशन लगा दिया, जिससे कि अब ये कंट्रोलर बन गया। अब इसके अंदर बेसिकली हम एक हैंडलर बना देंगे जो शो करेगा फॉर्म को। तो यहाँ बनाएंगे पब्लिक वॉइड नहीं स्ट्रिंग बना देते हैं, ठीक है, स्ट्रिंग, और हम देते हैं यहाँ show underscore form, underscore use करो या कैमल केस यूज कर लो, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा अपने व्यू का नाम। तो हमारा व्यू क्या है, थोड़ा सा फॉन्ट बड़ा कर लेता हूँ अगर आपको लोग को विजिबल ना हो। व्यू है बेसिकली मेरा JSP page का नाम था कॉम्प्लेक्स अंडरस्कोर फॉर्म, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा व्यू का नाम था, ठीक है। अब यहाँ पे सेमी कोलन लगाना है, ठीक है, सेमी कोलन लगाना है, परफेक्ट। और हमें यहाँ पे मैपिंग करनी है, तो मैं क्या करूँगा, लिखूंगा एट द रेट और लिखूंगा रिक्वेस्ट मैपिंग, रिक्वेस्ट मैपिंग। और आप यहाँ यूज़ कर सकते हो पाथ, और पाथ में मैं यूज़ करूँगा स्लैश स्लैश स्लैश, या डायरेक्ट आप स्लैश यूज़ करो ना, आपको कुछ और तो देना नहीं, तो आप स्लैश लिखो और लिखो सो कॉम्प्लेक्स लिख दो, सिर्फ कॉम्प्लेक्स लिख दो, कॉम्प्लेक्स लिख दो बस। अब होगा क्या, जैसे ही आप कॉम्प्लेक्स फायर करोगे ना ब्राउजर पे, आपका फॉर्म शो हो जाएगा, मतलब complex underscore form dot J S P page में जो भी रखा है कंटेंट दिख जाएगा। तो एक बार रन करके देखते हैं भैया, कॉम्प्लेक्स फायर करते हैं, देखते हैं हमारा फॉर्म दिखता है कि नहीं। तो पहले वाला जो भी है उसको हटा देते हैं, ठीक है, हम लोग इसको हटा देते हैं और हम लोग अब रन करते हैं अपना प्रोजेक्ट। तो हम लोग spring MVC सर्च पे राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करेंगे, उसके बाद रन एज पे जाएंगे और सर्वर पे जाएंगे, रन ऑन सर्वर क्लिक कर देंगे और वेट कर लेंगे, ठीक है, नेक्स्ट पे फिनिश पे, ठीक है। अब ये क्या करेगा, थोड़ा सा depending upon your system configuration it will take some time, ठीक है। सो वी विल वेट जब तक ये डिप्लॉय नहीं हो जाता सर्वर पे और रन नहीं हो जाता, तब तक हम लोग वेट करेंगे। तब तक मैं आपको बता देता हूँ, अभी तक spring MVC की सीरीज नहीं एक्सेस की तो आप एक बार जाके इसको, इसको एक्सेस करें। काफ़ी वीडियोस मैंने अपलोड कर दिया है, इवन एक या छोटा सा प्रोजेक्ट भी मैंने अपलोड कर दिया। और अगर आप कंप्लीट स्प्रिंग सीखना चाह रहे हो तो आप कंप्लीट स्प्रिंग की सीरीज भी आप एक्सेस कर, यहाँ पे देखोगे तो आपको सारी वीडियोस में मिल जाएंगी, spring core, JDBC, spring JDBC, spring ORM, साथ ही साथ में spring MVC तो चल ही रहा है, वो भी वीडियो इसके अंदर है। तो अगर आप ये सीख लोगे तो आप कंप्लीट स्प्रिंग सीख जाओगे। आई थिंक आपको समझ में आएगा होगा। देखते हैं भाई अभी तक ये कहाँ पहुंचा है। तो अभी स्टार्टिंग हो रहा है, स्टार्ट। तो यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट रन हो गया। बेसिकली हम लोग अपना फॉर्म देखने के लिए फायर क्या करेंगे, क्या फायर करेंगे भाई, फॉर्म कंट्रोलर में देखो कॉम्प्लेक्स फायर करेंगे, ठीक है। फॉर्म को शो करने के लिए कॉम्प्लेक्स फायर करेंगे। तो आ जाइए और जहाँ होम है वहाँ पे स्लैश मारिए और लिखिए कॉम्प्लेक्स और एंटर कर दीजिए। तो अगर आपने सब कुछ बढ़िया किया होगा परफेक्टली तो आप देखोगे आपका फॉर्म दिख जाएगा। और ऐसा ही होता है, आप लॉगिन यहाँ पे साइन अप कर देते हो यूआरएल और यहाँ पे साइन अप पेज दिख जाता है और हेडर वगैरह दिख जाता है। तो परफेक्टली अब बंदा यहाँ पे हम लोग इन डिटेल्स एंटर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना मतलब कमाल का वीडियो, और इसमें हम लोग देखते हैं कैसे हम लोग हैंडल करेंगे। अभी तक तो सिर्फ हम लोगों ने फॉर्म को दिखाया था spring MVC में, और ऐसे ही यही टेक्निक यूज़ करके आप कहीं और से फॉर्म को उठा सकते हो। बूटस्ट्रैप के बढ़िया बढ़िया फॉर्म बने होते हैं और सिंपली यही टेक्निक यूज़ करके आप यहाँ पे फॉर्म्स अपने spring MVC के प्रोजेक्ट में इंक्लूड कर सकते हो। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको हैंडल करते हैं, ठीक है। हैंडल कैसे करेंगे, सिंपली सबसे पहले आप फॉर्म में आ जाइए, डायरेक्ट कॉम्प्लेक्स फॉर्म के अंदर आ जाइए। और यहाँ पे ये जो फॉर्म है ना कॉम्प्लेक्स फॉर्म, मतलब बढ़िया फॉर्म है, काफ़ी अच्छा बढ़िया बनाया है। यहाँ पे सिंपली आपको आना है अपने फॉर्म टैग के अंदर, ठीक है। इस फॉर्म टैग के अंदर आपके सारे फील्ड्स हैं और यहाँ पे लिखा हुआ है एक्शन। यहाँ पे आप यूआरएल दे दीजिए जिस यूआरएल पे आप इस फॉर्म को हैंडल करना चाह रहे हैं। So I am going to give, यहाँ पे मैं अपने यहाँ पे नाम देना चाह रहा हूँ do टू रजिस्टर या रजिस्टर या ऐसे को लिख दो, प्रोसेस लिख दो, प्रोसेस फॉर्म, ठीक है, प्रोसेस फॉर्म लिख दो। हम लोग बहुत बार यूज़ करते हैं प्रोसेस। तो चलो यहाँ पे हैंडल था तो आप हैंडल यूज़ कर लो भैया, नाम में मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता हूँ, हैंडल फॉर्म लिख देते हैं, हैंडल फॉर्म, हैंडल फॉर्म। और मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ कॉमा, सॉरी कॉमा नहीं लगाना, और यहाँ पे मेथड लिखना है पोस्ट, जिससे कि डेटा यूआरएल में ना जाए, ठीक है, और थोड़ा सिक्योरिटी के साथ जाए, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर लूँगा पोस्ट और सेव कर दूंगा, ठीक है। अब ध्यान से देखो करना क्या है, अब करना क्या है, आपको ये वाला हैंडलर बनाना है जो इस यूआरएल को हैंडल कर रहा हूँ, हैंडल फॉर्म। तो आ जाते हैं अपने फॉर्म कंट्रोलर में और एक हैंडलर बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे सिंपली जैसा मैं बना रहा हूँ आप वैसा कर सकते हो, पब्लिक स्ट्रिंग और पब्लिक स्ट्रिंग नाम देते हैं हैंडल, हैंडल फॉर्म या फॉर्म हैंडलर, फॉर्म हैंडलर ये मेथड का नाम है, आप कुछ भी दे सकते हो, कोई दिक्कत भी नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे रिटर्न कर दिए व्यू, तो व्यू में भेजूंगा सक्सेस डॉट जे एस पी पे सक्सेस, ठीक है, सक्सेस परफेक्टली। अब यहाँ पे यूआरएल देखिए, रिक्वेस्ट मैपिंग बहुत ध्यान से लगाइएगा, आप लिखिएगा at the rate request mapping, और रिक्वेस्ट मैपिंग में सिंपली आप यहाँ पे आप पाथ लिख दो भैया, किस पाथ को आप हैंडल करना चाह रहे हो। So we are handling handle form, not handler, handle form. उसके बाद हम लोग सिंपली यहाँ पे कॉमा लगाएंगे और लिखेंगे मेथड। मेथड में जो यूज़ करूँगा वो है पोस्ट, ठीक है, पोस्ट, क्योंकि हमारा जो फॉर्म आ रहा है वो पोस्ट मेथड के थ्रू आ रहा है, तो यहाँ भी हम लोग यूज़ करेंगे क्या, पोस्ट मेथड, परफेक्टली। अब सिंपली मैं एक फील्ड रिक्वेस्ट परम की हेल्प से निकाल के दिखाता हूँ। मैंने आपको बताया है कहीं अपने कोर्स में रिक्वेस्ट परम, तो अगर यहाँ पे देखोगे तो रिक्वेस्ट परम मैंने बनाया बताया हुआ है, ठीक है, इसमें बताया हुआ है, इस वाले सिक्सटी वन वीडियो में। अगर आप springtutorial वाली वीडियो देखोगे और spring MVC में देखोगे तो आपको मिल जाएगा ये ट्वेल्थ वीडियो में, ठीक है। तो ये वाला टेक्निक यूज करते हैं इस फॉर्म को हैंडल करने के लिए। तो आपको पहले यहाँ पे फील्ड का नाम देखना है। सपोज मैंने यहाँ पे अपने इसको हैंडल करना है, किसको आपको हैंडल करना है, नेम को। सो आप यहाँ पे अपनी इनपुट फील्ड का नाम देख लो, नेम है, तो आप सिंपली नेम को हैंडल करने के लिए यहाँ पे क्या करो, यूज कर लो request at the rate request param, param perfectly. और इसके अंदर आपको उस फील्ड का नाम देना है, तो हमारे फील्ड का नाम है नेम, और फिर आपको यहाँ पे एक वेरिएबल लेना है जिसमें डेटा आएगा, तो हम सिंपली यहाँ पे स्ट्रिंग नेम ले लेंगे, ठीक है। और अगर आपको लॉन्ग टाइप का हैंडल करना होता दैट मीन्स आईडी भी निकालनी होती, तो आप यहाँ पे फिर से लगाते कॉमा लगाने के बाद रिक्वेस्ट परम, और यहाँ पे अपने फील्ड का नाम लिख देते ब्रैकेट के अंदर। फील्ड का नाम कैसे लिखते हैं, आईडी, और यहाँ पे आप सिंपली बस लॉन्ग यूज कर लीजिए, तो मैं रैपर क्लास यूज कर रहा हूँ लॉन्ग, और यहाँ पे आईडी, बस अपने आप से टाइप कास्टिंग हो जाएगी। लॉन्ग टाइप की कोई दूसरी वैल्यू आएगी, लॉन्ग टाइप की नहीं आएगी तो एरर आ जाएगी, टाइप मिसमैच टाइप की कोई एरर आ जाएगी, नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन आ सकती है, ठीक है, आ जाएगी। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो टाइप मिसमैच वगैरह एक्सेप्शन आ जाएगी। तो अब इसको प्रिंट करके देखते हैं क्या वैल्यू आ रही है रिक्वेस्ट परम की हेल्प से। तो हम यहाँ पे लगा देंगे एस आउट और लगा देंगे यहाँ भैया नेम प्रिंट कर दो, और उसके बाद एस आउट आप यहाँ पे प्रिंट कर दो नेम के बाद आप प्रिंट कर दो आईडी प्रिंट कर दो। अगर यहाँ पे आईडी और नेम प्रिंट हो गया कंसोल पे तो हम समझ जाएंगे कि भैया हमारा नेम और आईडी रिसीव हो चुका। फिर भी मैं कहता हूँ ये अच्छा तरीका नहीं है रिक्वेस्ट परम यूज़ करो। अभी मैं बताता हूँ आप ModelAtrribute से कैसे इसको हैंडल कर सकते हो एक अलग से क्लास बना के, ठीक है, वो सबसे बेस्ट तरीका है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं भैया कि हमारा कॉन्टेक्स्ट रीलोड हो गया, हम इसको रिफ्रेश मारते हैं, ठीक है। सो हम लोग क्या करते हैं, इसको रिफ्रेश एक बार मार लेते हैं और रिफ्रेश मारने के बाद मैं क्या करूँगा, सिंपली नाम डालूंगा यहाँ पे, तो नाम मैं अपना डाल देता हूँ durgesh tiwari, आईडी डाल देता हूँ कुछ ऐसे ही लॉन्ग टाइप की, डेट ऑफ बर्थ इसी फॉर्मेट में चाहिए तो मैं क्या करता हूँ अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ, ठीक है। अच्छा 2020 मेरा डेट ऑफ बर्थ नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे चीज़ें सेलेक्ट कर लेता हूँ, मेल और अपना नॉर्मल स्टूडेंट, और सबमिट कर देता हूँ। सो आप देखोगे यहाँ पे कुछ बता रहा है, ये बता रहा है origin server did not find the current representation of exist, ठीक है। तो यहाँ पे बता रहा है कि भैया हमें, अ, हमें, हमें, हमें ओ, नहीं मिल रहा है, क्या नहीं मिल रहा है भाई, हमें यूआरएल नहीं मिल रहा है, ये हैंडल फॉर्म जरा एक बार देख लेते हैं अपना यूआरएल क्या था, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एन मिस हो गया, तो हम सिंपली एन यहाँ पे लिख देंगे हैंडल फॉर्म, और फिर से एक बार रिफ्रेश कर लेंगे और एक बार रीलोड हो जाने देंगे, ठीक है। एक बार हमारे कॉन्टेक्स्ट को रीलोड हो जाने देंगे। सो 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 रीलोड, देखिए रीलोड डिस्ट्रॉइंग रीलोडिंग कॉन्टेक्स्ट। अब हम लोग क्या करते हैं, फिर से इस फॉर्म को रिफ्रेश मारते हैं। सो आप देखोगे यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है। अब ये बता रहा है कि मुझे सक्सेस डॉट जे एस पी नहीं मिला, that means हमारा व्यू चला होगा। और आप देखोगे यहाँ पे हमारा नाम आ गया और यहाँ लॉन्ग टाइप की आईडी आ गई, that means इन दोनों से डेटा प्रिंट हुआ और डेटा आ गया है परफेक्टली। बट ये बढ़िया तरीका नहीं है, ये तरीका अच्छा नहीं है। अब देखो अच्छा तरीका क्या है, इसको मैं हटा दूंगा यहाँ से। मैं यहाँ पे बनाऊंगा एक टाइप, क्योंकि ये जो डेटा आ रहा है ना, ये पूरा पूरा डेटा है हमारे यूजर का या स्टूडेंट का या यूजर का, नाम है, आईडी है, डेट ऑफ बर्थ है, कोर्सेस है, जेंडर है, किस टाइप का स्टूडेंट है। तो ये बेसिकली स्टूडेंट का data. So you have to create a entity, आप एक एंटिटी बना लो। तो चलो हम लोग एक एंटिटी बना लेते हैं, किसी भी पैकेज बना लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे न्यू लगा दो, क्लास बना लो और यहाँ पे नाम रख दो इसका स्टूडेंट एंटिटी, ठीक है, स्टूडेंट एंटिटी, और सिंपली आप फिनिश कर दो। कहीं किसी भी पैकेज बना लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इसके पास क्या क्या होंगी चीज़ें, वही चीज़ें होंगी जो इस फॉर्म में स्पेसिफाई किया गया। सबसे पहले ले लेते हैं private name, private, private string name, ठीक है, प्राइवेट स्ट्रिंग नेम। अब यहाँ पे जो वेरिएबल्स आप यूज़ करोगे, कोशिश करो कि वही वेरिएबल यूज़ करो जो आपने यहाँ पे फॉर्म में लिया है नेम। तो बेसिकली हम लोगों ने यहाँ पे नेम इन नेम यूज़ किया था इस वाले फील्ड का, तो हमने यहाँ पे नेम यूज़ किया और मैंने वेरिएबल भी उसी नेम का बनाया, ठीक है। उसके बाद हम लोग का जो फील्ड था वो आईडी था, तो बेसिकली मैं यहाँ पे लूँगा प्राइवेट, प्राइवेट, और मैं यूज़ कर रहा हूँ रैपर क्लास, तो मैं लॉन्ग यूज़ करूँगा और लॉन्ग में यहाँ पे आईडी यूज़ कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद क्या था भाई, डेट ऑफ बर्थ था, डीओबी था शायद, प्राइवेट डीओबी, सॉरी प्राइवेट, और ये डेट मैं यूज़ करूँगा क्योंकि इसमें आएगी डेट, तो मैं यहाँ पे जावा डॉट यूटिल की डेट यूज़ करूँगा। आप जावा डॉट एस क्यू एल भी यूज़ कर सकते हो, आपकी मर्जी। फिर आपको फॉर्मेटिंग थोड़ा सा देखनी पड़ेगी वहाँ पे।
और फिर हमको एक वेरिएबल बनाना है इस सेलेक्ट कोर्सेज को रखने के लिए। किस सेलेक्ट कोर्सेज को? इस वाले सेलेक्ट कोर्सेज को रखने के लिए। अब क्योंकि इसमें सिंगल डेटा नहीं है, क्योंकि अभी तक हम लोग जो ऊपर ले रहे थे नेम, वो सिंगल डेटा था, इसमें भी एक ही डेटा था तो स्ट्रिंग ले लिया था, इसमें लॉन्ग ले लिया था और इसमें डेट ले लिया था। लेकिन इसको स्टोर करने के लिए हम लोग को यूज़ करना पड़ेगा कोई लिस्ट। तो अब आप चाहे स्ट्रिंग की एरे यूज़ कर सकते हो, या स्ट्रिंग एरे यूज़ कर सकते हो, या आप यूज़ कर सकते हो लिस्ट। ठीक है, तो मैं बेसिकली यहाँ लिस्ट यूज़ करने वाला हूँ इसको स्टोर करने के लिए लिस्ट। तो लिस्ट बनाते हैं भाई, लिस्ट बना लेते हैं, इसको हटा देते हैं और आ जाते हैं अपने प्रोग्राम में और यहाँ पे लिस्ट बनाते हैं। लिस्ट बनाने के लिए एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया, लिस्ट का प्राइवेट पहले किया, पहले प्राइवेट, प्राइवेट लिस्ट। और लिस्ट किस टाइप की होगी भैया, इसमें देखो लिस्ट में है क्या, लिस्ट में आपके कोर्सेस हैं जो कि स्ट्रिंग टाइप की है। तो हम यहाँ पे लिस्ट कहेंगे भैया ये हमारी स्ट्रिंग टाइप की है। अब इसका नाम क्या लोगे, नाम जो आप यहाँ पे यूज़ किए हो वही लोगे, कहाँ पे, जो अपने फॉर्म में यूज़ किया है। तो नीचे आ जाते हैं, देखते हैं फॉर्म में आपने नाम इसका यूज़ किया कोर्सेस, तो हम यहाँ पे भी कोर्सेस यूज़ करेंगे अपने स्टूडेंट में, यहाँ भी हम कोर्सेस यूज़ करेंगे, कोर्सेस परफेक्टली। उसके बाद आपने और फील्ड्स यूज़ की हैं, जेंडर, तो आप यहाँ पे जेंडर में मेल आएगा या फीमेल आएगा, दैट मीन्स स्ट्रिंग आएगी, तो मैं यूज़ कर लूँगा प्राइवेट और यहाँ पे स्ट्रिंग और जेंडर यूज़ कर लूँगा परफेक्टली। अब जेंडर नाम मैंने वहाँ पे यूज़ किया है, अगर आप देखो तो अपने फॉर्म में भी मैंने जेंडर यूज़ किया है, ये देखो ओ, हो, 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 ये नेम में जेंडर और यहाँ भी नेम में जेंडर, और वैल्यू जो आएगी उसमें मेल आएगी और फीमेल आएगी, तो परफेक्ट है। उसके बाद हम लोग यहाँ टाइप एक ले लेंगे, तो इसमें से एक बार में एक ही वैल्यू आप सेलेक्ट कर पाओगे। इसका मतलब कैसे कर पाओगे, एक ही वैल्यू जाएगी, या तो ओल्ड स्टूडेंट जाएगी या तो न्यू स्टूडेंट जाएगी। तो हम इस नेम के लिए भी, किसके लिए, टाइप के लिए भी बनाएंगे स्ट्रिंग, क्योंकि एक ही वैल्यू जाएगी ओल्ड या फिर नॉर्मल, तो स्ट्रिंग है वो ओल्ड रख लेगा या नॉर्मल रख लेगा। तो भैया हम आ जाएंगे अपने यहाँ पे इसमें, और टाइप के लिए भी हम यहाँ पे एक ही वेरिएबल बना लेंगे, प्राइवेट, कहाँ गया भैया, प्राइवेट स्ट्रिंग टाइप, परफेक्टली। तो ये काफ़ी मतलब काफ़ी अच्छा यहाँ पे फॉर्म था जिसके अंदर एक दो तीन चार पाँच छः छः फील्ड्स थी, काफ़ी बढ़िया बढ़िया। अब आप इसमें गेटर सेटर्स बना लीजिए, डेटा सेट हो जाएगा, जिससे सोर्स में चलिए यहाँ पे generate getters and setters, select all कर दीजिएगा और जनरेट कर दीजिएगा। उसके बाद टू स्ट्रिंग मेथड बना लीजिए, चीज़ों को प्रिंट करने के लिए बार बार एक एक करके कहाँ प्रिंट करोगे, तो जनरेट टू स्ट्रिंग पे चले जाइए और सिंपली जनरेट कर दीजिए। आई थिंक समझ में आ गया होगा। अब इस वाले स्टूडेंट का मैं यहाँ पे यूज़ करूंगा अपने कंट्रोलर में, कैसे, सिंपली आपको अपने हैंडलर के ब्रैकेट में आ जाना है, यहाँ पे यूज़ करना है ModelAtrribute ऑटो बाइंडिंग करने के लिए। ऑटो बाइंडिंग करने के लिए हम चाहते हैं हमारे फॉर्म का डेटा डायरेक्ट हमारे स्टूडेंट के ऑब्जेक्ट में चला जाए, तो सिंपली हम यहाँ पे यूज़ कर लेंगे। देखो आप ऐसे डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अभी तो भैया हम स्प्रिंग का फॉर्म स्प्रिंग टैग लाइब्रेरी की हेल्प से तो बना नहीं रहे हैं, बट अगर आप टैग लाइब्रेरी की हेल्प से बनाते हैं तो यहाँ पे आपको पाथ लिखना होता है, ठीक है, तो वो बाद में बताऊंगा कभी बाद में। तो आप यहाँ पे स्टूडेंट लिख दीजिए सिंपली, और यहाँ पे स्टूडेंट टाइप का एक वेरिएबल लिख लीजिए परफेक्टली, बस ठीक है, स्टूडेंट टाइप का एक वेरिएबल यूज कर लीजिए, बस अपने आप से पूरा का पूरा फॉर्म आ जाएगा इसमें। मतलब जो भी यूजर डालेगा यहाँ पे वो पूरा का पूरा इसमें आ जाएगा, आपको एक लाइन भी एक्स्ट्रा नहीं लिखनी। अब फॉर्म आ रहा है कि नहीं आ रहा है हम लोग यहाँ पे प्रिंट करके देख लेते हैं। तो डायरेक्ट आप स्टूडेंट को प्रिंट कर लो, मतलब कितना मैजिकल चीज है, आपको एक को लाइन नहीं लिखनी पड़ेगी। अगर आप सर्वलेट में करते हैं तो भैया थक जाते हैं, क्या करते करते थक जाते हैं आप। Request dot get parameter, request dot get parameter, छह बार आपको रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर लिखना पड़ता, उसके बाद आपको स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता, उसके बाद आपको फिर क्या करना होता है, उसके बाद आपको बहुत सारी चीज़ें करनी होती, सेट करना होता डेटा, और फिर आपको स्प्रिंग में भी काफ़ी करना पड़ेगा, ठीक है, फिर आपको करना पड़ता काफ़ी, फिर आपको इस सक्सेस में मॉडल में डेटा ऐड भी करना पड़ता। बट इसमें क्या है, तीनों स्टेप हो गए, इसने डेटा बाइंड भी कर दिया, स्टूडेंट ऑब्जेक्ट में डेटा आ भी गया, और साथ ही साथ में आपके मॉडल में भी डेटा ऐड हो गया, जिससे हम लोग सक्सेस डॉट जेएसपी पे एक्सेस कर सकते हैं। तो चलो मैं सक्सेस डॉट जेएसपी बना के आपको दिखा भी देता हूँ। मैं सिंपली व्यू पे राइट क्लिक करता हूँ, न्यू पे जाता हूँ, जेएसपी बना लेता हूँ success dot JSP, success dot JSP. अब बहुत लोग कहेंगे कि सर यहाँ पे, यहाँ पे सबसे डिफिकल्ट स्टेप क्या था, तो सबसे डिफिकल्ट स्टेप यही था, कैसे आप अपने फॉर्म से फील्ड्स को आइडेंटिफाई करोगे या अपनी फील्ड से फॉर्म को आइडेंटिफाई करोगे, सबसे इंपॉर्टेंट ये स्टेप था। अब सक्सेस डॉट जेएसपी में मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं सिंपली फॉर्म को प्रिंट करूंगा, सॉरी अपने स्टूडेंट को प्रिंट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा डॉलर, और डॉलर पहले एच वन लगा देते हैं क्योंकि मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ हल्का सा कैपिटल लेटर, सॉरी हल्का सा मतलब हाँ इसका फॉन्ट साइज बड़ा करना चाह रहा हूँ, तो मैं लिखूँगा हेडिंग और लिखूंगा सिंपली यहाँ पे स्टूडेंट। बस इसका टू स्ट्रिंग अपने आप से प्रिंट चल जाएगा, और टू स्ट्रिंग जैसे चलेगा स्टूडेंट का, आपको पता है टू स्ट्रिंग में जितनी भी चीज़ें आपने ली थी वो सब चल जाएंगी, प्रिंट हो जाएंगी। अब यहाँ पे सिंपली हम लोग इसको एक्सप्रेशन लैंग्वेज को इनेबल कर देते हैं, तो लिखेंगे एट द रेट और लिखेंगे पेज, ठीक है, लिख देंगे पेज, और पेज में लिख देंगे इज ई एल इग्नोर्ड को फॉल्स कर देंगे बस। अब जैसे ही चलेगा अपने आप से स्टूडेंट आ जाएगा। अब चलो भैया, अब समय आ गया है इसका आंसर देखने का, दैट मीन्स आउटपुट देखने का, अपने फॉर्म को चलाने का। तो सिंपली आप अपने स्प्रिंग एमवीसी पे राइट क्लिक करिए और run as run on server पे क्लिक कर दीजिए, नेक्स्ट कर दीजिए, फिनिश कर दीजिए। तो ये आपसे पूछेगा कि भैया मैं रिस्टार्ट कर दूं, तो मैं कहूँगा हाँ भाई कर दो रिस्टार्ट, मैं ओके कर दूंगा। ये स्टॉप करेगा देन रिस्टार्ट करेगा, तब तक मैं वेट करूंगा और हमारा फॉर्म ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। मतलब हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा, ठीक है। सो देखते हैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग अपाचे टॉमकैट आप देख सकते हो यहाँ पे लेफ्ट डाउन साइड में, ठीक है। सो हमारा देखो यहाँ पे रन हो चुका है, ठीक है, रन हो चुका है, रन हो चुका है। सो आप देखोगे फॉर्म होम पेज चल रहा है, ठीक है। मैं क्या करूँगा यहाँ पे कॉम्प्लेक्स वायरल फायर करूँगा, फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब इसमें सबमिट करते हैं, ठीक है, सबमिट करते हैं, देखते हैं क्या हमारा सबको सही हो रहा है। क्या भैया एक लाइन का कोड, एक लाइन का कोड हमारे कॉम्प्लेक्स फॉर्म को हैंडल कर सकता है, मतलब कितना मजेदार है। सिर्फ एक लाइन का कोड है, वो भी मैंने प्रिंट करने के लिए लिखा है बस, Single line code Spring MVC में जो आपके फॉर्म को हैंडल कर रहा है, मतलब परफेक्टली, मतलब मेरे लिए तो बहुत मज़ेदार चीज़ है, ठीक है। चलो मैं यहाँ पे फॉर्म को फिल करता हूँ, लिखता हूँ durgesh tiwari। अभी एक एरर आएगी तो बताता हूँ कैसे, ठीक है। यहाँ पे अपनी एक आईडी देता हूँ, यहाँ डेट ऑफ बर्थ दे देता हूँ। मैंने कहा zero one slash zero one slash twenty twenty. अब सब लोग ये मत सोचिएगा कि ये मेरा डेट ऑफ बर्थ है। कुछ सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे, सिंपली मेल सेलेक्ट कर लेता हूँ और नॉर्मल स्टूडेंट कर लें, सबमिट कर देता हूँ। तो आपको यहाँ पे एक एरर मिलेगी, हल्की सी हल्की हल्की सी एरर मिलेगी। क्या एरर आ रही है देखिए, कोई एरर तो आई नहीं भाई, इतना बढ़िया, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं, ठीक है। बस एरर नहीं है, आपको यहाँ पे मिला क्या, डेट में नल मिला, डेट में नल मिला। मुझे ऐसा लग रहा था कि यहाँ पे एरर आ जाएगी, ठीक है, बट आपको देखो स्टूडेंट के नेम में जो आपने फॉर्म में डाला था durgesh tiwari आ गया, आईडी में ये आ गया, डेट में नल मिला, कोर्सेस में आपको पाइथन मिल गया, लिस्ट मिल गई, कोर्स सी प्लस प्लस मिल गया, जेंगो मिल गया, जेंडर मिल गया, मतलब सब कुछ परफेक्टली आ गया। मुझे लग रहा था इसकी वजह से शायद एरर आ जाए, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। देखो इसने नल वैल्यू दे दी है, एरर नहीं आया, एरर नहीं आया, बट नल वैल्यू आ गई, ठीक है। देखो नल वैल्यू आ गया, देखते हैं नल वैल्यू क्यों आई, यहाँ पे डेट क्यों नहीं आया। तो बेसिकली शायद फॉर्मेट का लोचा है, इसलिए दिक्कत हो रही है, ठीक है। तो हम हमारे हमारे पास यहाँ पे देखो तो आ, हमारे पास यहाँ पे देखो तो डेट का मैंने क्या यूज़ किया था भाई, डेट के लिए, डेट के लिए हम लोगों ने देखो डी ओ बी यूज़ किया था, नेम था डी ओ बी, और हम लोगों ने स्टूडेंट में क्या यूज़ किया है, डेट यूज़ किया, इसलिए नल वैल्यू आई, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे मिसमैच हुआ तो उसने वैल्यू नल दे दिया। तो अब आप इसी डेट को यहाँ पे यूज़ कर लो, या तो आप देखो आपके पास दो ऑप्शन है चेंज करने का, क्या, या तो आप इसको डी ओ बी कर दो, या तो अपने फॉर्म में इसका नाम डेट कर दो। तो मैं इसका नाम डेट कर देता हूँ, ठीक है। अब आपके पास दो ऑप्शन थे, इसीलिए वहां नल आ गया था। अब मैं फिर से सेव कर ले रहा हूँ और फिर से रन करता हूँ, तो आप तब एक एरर देखने को मिलेगी, तब एक एरर देखने को मिलेगी। क्या एरर देखने को मिलेगी मैं आपको दिखाता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। मतलब इतना मैजिकल चीज़ है तो थोड़ा सा तो आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी। सो मैं वेट कर रहा हूँ कि ये रीलोड हो जाए, काफ़ी मेरा सिस्टम काफ़ी टाइम लगाता है, ठीक है। सिस्टम थोड़े दिन में देखो भाई मैं अपडेट कर दूंगा, आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करो, ठीक है, थोड़ा सा सपोर्ट करो तो मैं क्या करूँगा, सिस्टम को हल्का सा अपडेट कर दूंगा। फिर से मैं रीरन कर लेता हूँ, अदरवाइज वेट करने का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। रीरन ऑन सर्वर कर देता हूँ और फिनिश कर देता हूँ, ठीक है, और ओके कर देता हूँ, ठीक है। और स्टॉप हो रहा है, देख लो यहाँ पे दिखा रहा है स्टॉप हो रहा है, फिर स्टार्ट भी हो रहा है, ठीक है। आप यहाँ कंसोल भी चेक कर सकते हो, कंसोल पे भी दिखा रहा है ये, ठीक है। और हम लोग अपना ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं क्योंकि ये ब्राउज़र पे ही ओपन होगा, ठीक है। सो देखो ओपन हो गया, सिर्फ कॉम्प्लेक्स मारेंगे, देखो सिर्फ यहाँ पे कॉम्प्लेक्स मारेंगे, पहले चल जाने दो, फिर मैं होम की जगह स्लैश कॉम्प्लेक्स मारेंगे, स्लैश कॉम्प्लेक्स, ठीक है। और सिंपली मैं फिर से नाम लूँगा और एक आईडी यूज़ करूँगा और डेट ऑफ बर्थ यूज़ करूँगा, ठीक है।
और यहाँ पे कुछ कोर्सेज सेलेक्ट कर लूँगा, जेंडर सेलेक्ट कर लूँगा और सबमिट करूँगा। सो आप देखोगे अब डेट आ गई क्या, ओके परफेक्टली। तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं हुई आपको डेट हैंडल करने के लिए, ठीक है। सो मुझे लग रहा था एक एक्सेप्शन आएगी, कन्वर्जन में शायद दिक्कत आएगी, बट कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप देखोगे आपके पास डेट भी आ गई, वेडनेसडे एक जनवरी एक, और टाइम आपने नहीं दिया था तो टाइम नहीं आया, अदरवाइज टाइम भी आ जाता। तो आपको याद ये रखना है कि मतलब सब कुछ आ गया डेट, आप इसको आप डायरेक्ट सेव कर सकते हो अपने किसमें, अपने डेटाबेस में डायरेक्टली सेव कर सकते हो, या एसक्यूएल में आप इसको कन्वर्ट भी कर सकते हो। डेट का ऑब्जेक्ट है तो भैया उसको फॉर्मेट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, मतलब सब कुछ कर सकते हो। इसके पास जो डेट है, स्टूडेंट के पास जो डेट है, मतलब अब आगे आप जावा अगर आपको आती है तो आप सारा काम कर सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे डेट में मुझे लग रहा था ऐसा दिक्कत होगी, बट इसने ऑटो फॉर्मेट कर लिया, कोई भी दिक्कत नहीं। बट आपको क्या करना है, अब ये फॉर्म हैंडल हो गया, अब आप आपने सिर्फ एक ही लाइन में फॉर्म हैंडल कर लिया, मतलब कमाल की बात है, ठीक है। सिर्फ आपने यहाँ पे लिखा ModelAtrribute स्टूडेंट और स्टूडेंट, आपका फॉर्म हैंडल हो गया। अब ध्यान से देखो करना क्या है, मतलब मैं बता रहा हूँ, आप ध्यान रखोगे कि जब भी आप डेट लो तो इसी फॉर्मेट में लो, इसलिए मैंने यहाँ प्लेस होल्डर लगा दिया है, तो आपको इसी फॉर्मेट में लेना है। और अगर बाई चांस आप फॉर्मेट चेंज भी करते हो तो आपको यहाँ पे स्टूडेंट ऑब्जेक्ट, स्टूडेंट ऑब्जेक्ट के पास आना है और यहाँ पे आप डेट फॉर्मेट भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको लिखना है डेट टाइम फॉर्मेट, देखते हैं डेट टाइम फॉर्मेट, ठीक है। देखो डेट टाइम फॉर्मेट, और यहाँ अपना पैटर्न स्पेसिफाई कर देना है कि भैया आप डी डी पहले लेना चाह रहे हो, एम एम पहले लेना चाह रहे हो, क्या आप कैसा फॉर्मेट लेना चाह रहे हो। तो आप यहाँ मैं अपना पैटर्न भी स्पेसिफाई कर सकते हो कि भैया मैं पहले डेट लेना चाह रहा हूँ या फिर एम लेना चाह रहा हूँ और फिर वाई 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 लेना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे कैपिटल एम है, कैपिटल एम मीन्स मंथ होता है, स्मॉल एम लिख दोगे तो मिनट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि हमारा जो डेट का फॉर्मेट होगा कुछ ऐसा होगा। अगर आपको ईयर पहले लेना है तो कैपिटल वाई वाई आप पहले कर दीजिएगा, ठीक है, कैपिटल वाई वाई आप पहले कर दीजिएगा तो आपका ईयर आ जाएगा पहले। सो आई थिंक आप समझ गए। और बाय डिफॉल्ट तो आपका वही फॉर्मेट लेगा ही लेगा। तो ये मैं ऐड बताना चाह रहा था आपको। और आई थिंक हम लोगों ने फॉर्म को बहुत बेहतरीन तरीके से हैंडल किया है। इसको आप प्रैक्टिस करिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म है। आपको बहुत ही कम वीडियो यूट्यूब पे मिलेंगी और इवन हिंदी में तो बहुत कम वीडियो मिलेंगी जिसमें मैंने जिसमें आप सीखने को मिलेगा आपको कि कैसे आप हैंडल करते हो कॉम्प्लेक्स फॉर्म को। सब लोग वही normal form normal form handle कराते हैं जिसमें नेम नेम ईमेल पासवर्ड, बस इससे ज़्यादा कोई हैंडल नहीं कराता। मैंने आपको यहाँ पे सेलेक्ट बॉक्स भी बता दिया, रेडियो बटन बना दिया और डेट ऑफ बर्थ भी बता दिया कैसे आप अब मतलब ऑटोमेटिक बाइंडिंग करते हो। तो बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट है ModelAtrribute एनोटेशन, जिसकी हेल्प से आप ऑटो बाइंडिंग कर सकते हो, करते हो मतलब स्प्रिंग एमवीसी में। सो आई थिंक आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट स्प्रिंग एमवीसी की वीडियो थी और काफ़ी मैंने मतलब इसको अच्छे से किया, एक बार रीटेक मैंने किया, यहाँ पे दूसरी बार रिकॉर्ड कर रहा हूँ जिससे कि आपको क्वालिटी मतलब और अच्छे से दे पाऊँ। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी थोड़ा सा भी तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। भाई चैनल सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो, तभी मैं स्प्रिंग बूट वगैरह लेके आ पाऊंगा। अगर आप चैनल नहीं सब्सक्राइब करोगे, सपोर्ट नहीं करोगे, सो मैं बाकी ट्यूटोरियल्स कैसे ले, लेके आ पाऊंगा, ठीक है। और एक चीज़ मैं और अच्छी बात बताता हूँ, अगर आपको कोई जो कोर्स चल रहा है, जैसे spring MVC चल रहा है, तो spring MVC से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो या डीएम वगैरह भी कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। अगर आप मेरा, आपको मेरा क्वेश्चन, मतलब आप मैं, मुझे आपका क्वेश्चन अगर अच्छा लगा सो मैं इसी तरह आपको क्वेश्चन को लेकर के एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है, एग्जैक्टली ऐसा ही बना दूंगा। सो I think आपको वीडियो अच्छी लगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। कोर्स अभी कंटिन्यू रहेगा दो चार दिन, सारी चीज़ अब तक सिखाने दूंगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। Bye bye.